परिजय बच्चों, आज हम लोग सांडिक को जानेंगे सर्व प्रथम मुझे बताओ कि क्या हम एकल मान द्वारा आवियो या मैट्रिक्स को प्रदशित कर सकते हैं हाँ सर कैसे? क्या किसी को नहीं पता? ठीक है, मैं तुम्हें बताता हूँ सांडिक की साहिता से एकल मान द्वारा आवियो या मैट्रिक्स को प्रदशित कर सकते हैं तो आव अपने इस अठ्याय में हम सांडिक के बारे में विस्तार से चर्चा करें उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे एक आवियो का सांडिक निकालना सांडिक के गुण धर्मों का उप्योग करते हुए उसे हल करना सांडिक का उप्योग करते हुए तिरिबुज का क्षित्रफल निकालना आवियो का व्यूत क्रम निकालना सार्णिक और आव्यूव का उप्योग करके समिकरन निगाई को हल करना सार्णिक यदि हम एक संख्या या फलन का प्रतेक वर्क आव्यूव के साथ संबंध कराते हैं तब उस आव्यूव को आव्यूव का सार्णिक कहते हैं एक आवियो जो की वर्ग नहीं है साणिक नहीं होता। माना की A बराबर AIJ एक N कोटी का वर्ग आवियो है। तब A के साणिक को निम्न प्रकार से निरूपित किया जाता है। माना की A बराबर पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती P, Q दूतिय पंक्ती RS है। तब A का साणिक को इस प्रकार लिखा जा सकता है। एक कोटी के आवियो का साणिक माना की A बराबर A11 कोटी एक का एक वर्ग आवियो है। अवियव A11 को एके साणिक के मान के रूप में परिभाशित किया जाता है। A का साणिक बराबर A11 उधारनार्थ यदि A पराबर मैनस 5 है तब A का साणिक पराबर मैनस 5। दूतिय कोटी के एक आवियो का साणिक माना की A पराबर पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती A, B, दूतिय पंक्ती C, T। सानिक को इस प्रकार प्राप्त किया जाता है, नेले का मतलब धनात्मक प्लस 80, लाल का मतलब रनात्मक माइनस 20, आता एका साननिक पराबर एक गुणाँटी माइनस बी गुणाँटी, तीन क्रोस तीन कोटी के एक आविव का साननिक, माना की A पराबर पंक्ती अनुसार प्रत्रम पंक्ती A11, A12, A13 दूद्य पंक्ती A21, A22, A30 त्रीद्य पंक्ती A31, A32, A33 प्रत्रम पंक्ती का उप्योग करके कोटी 3 के सरणिक का विस्दार निम्न प्रकार से किया जा सकता है जहां A11 बराबर निमने लिखित है, और A13 बराबर निमने लिखित है. हल करने के पश्चाथ हमें प्राप्त होता है. A21 गुण A32 माइनस A25 गुण A31 दूतिये पंक्ति एवं त्रितिये पंक्ति का विस्तार करके भी हम वही परिणाम प्राप्त करते हैं. उधारण दूतिये पंक्ति CD के लिए A का सारुनिक बराबर AD-BC दियेगाई प्रश्ण में आव्यू A बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति 2-5. दूतिये पंक्ति 1-3. आथा A पराबर 2, B पराबर 5, C पराबर 1, D पराबर-3. आथा A का सारुनिक बराबर 2-3-5-1, बराबर-6-5, बराबर-11. आव्यू A बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति 3-0-1, दूतिये पंक्ति 2-5-4, तृतिये पंक्ति-3-1, 3 का सारुनिक ज्याद कीजे. हल, आव्यू A बराबर पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति A-11, A-12, A-13, दूतिये पंक्ति A-21, A-22, A-23, तृतिये पंक्ति A-31, A-32, A-33 के लिए. A का सारुनिक पराबर A-11 गुण A-22 गुण A-23, मैनस A-23, गुण A-32, मैनस A-21, गुण A-31, प्लस A-13, गुण A-21, गुण A-32, मैनस A-22, गुण A-31, दूतिये गाई प्रश्न में, आवियू A बराबर पंक्ति अनुसार, प्रथम पंक्ति 3, 0, मैनस 1, दूतिये पंक्ति 2, मैनस 5, 4, तृतिये पंक्ति, मैनस 3, 1, 3. आथा, एका सारनेक बराबर 3, मैनस 5, 3, मैनस 4, 1, मैनस 0, 2, 3, मैनस 4, मैनस 3, प्लस, मैनस 1, 2, 1, मैनस 5, मैनस 3, बराबर 3, मैनस 15, मैनस 4, मैनस 0, गुण 6, प्लस, 12, प्लस, मैनस 1, गुण 2, मैनस 15, बराबर 3, मैनस 19, मैनस 0, गुण 18, मैनस 1, मैनस 13, बराबर मैनस 57, प्लस, 0, प्लस 13, बराबर मैनस 44, सार्णिकों के गुण धर्म गुण धर्म 1, सार्णिक का मान आप परिवर्थित रहता है, यदि उसकी पंक्तियों और स्तंभों को परस पर परिवर्थित कर दिया जाए गुणधर्म दो, यदि एक सार्णे की कोई दो पंक्तियों या स्तम्भों को परस पर परिवर्थित कर दिया जाए, तब सार्णे का चिन्न परिवर्थित होता है गुणधर्म 3 यदि एक सार्णी की कोई दो पंक्तियां अत्वाइस तंब समान है तब सार्णी का मान शुन्य होता है गुण धर्म चार यदि एक सार्णिक की किसी एक पंग्ती अत्वाइस्तंब के सभी अव्यव का गुणा एक अचर राशी केसे किया जाता है तब उस सार्णिक का गुणा केसे हो जाता है गुण धर्म पांच यदि एक सार्णिक की किसी पंग्ती अत्वाइस्तंब के कुछी या सभी अव्यव दो या अधिक पदों के योगफल के रूप में व्यक्त हों तब उस सार्णिक को दो या अधिक सार्णिकों के योगफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है गुण धर्म 6 यदि एक सानिक की किसी पंग्ती या इस्तंभ के प्रतेक अव्यब में दूसरी पंग्ती या इस्तंभ के संगत अव्यबों के समान गुणजों को जोड़ दिया जाता है, तो सानिक कमान वही रहता है उधारण सानिक के गुण धर्मों का उप्योग करते हुए निम्न का मोल यांकन कीजिए हल, हमें निम्न लिखे ग्यात है प्रतंभ इस्तंभ से साथ को उबैनिश्टि लेने पर इस्तंभ एक तथा दो समान है आता सानिक का मान शुन है बड़ाबर साथ गुणा शुने बड़ाबर सानिक का मान ग्यात कीजिए हल, माना की डिल्टा निम्निलिकित के बराबर है संक्रिया आर एक अप्रोचिस टू आर एक प्लस आर तो प्लस आर तीन का उप्योग करके हमें प्राप्थ होता है प्रतंभ पंक्ति के सभी अव्यव शुने हो जाते हैं इसलिए सानिक का मान शुने है तिरिभुज का क्षित्रफल तिरिभुज ABC का क्षित्रफल जिसके शीर्ष बिंदू A X1Y1 B X2Y2 C X3Y3 है 1 बटा 2 X1 गुणा Y2-Y3 प्लस X2 गुणा Y3-Y3 Y1 प्लस X3 गुणा Y1-Y2 है इसे निम्न प्रकार से एक सानिक के रूप में लिखा जा सकता है इस मर्णिये तथ्थे चित्रफल हमेशा एक धनात्मक राशी होती है इसलिए चित्रफल के लिए हम हमेशा सानिक के निर्पेक्ष मानों को लेते हैं बिंदू A, B तथा C समरेखे हैं यदि तिर्भुज A, B, C का अक्षित्रफल चुनने हो उधारन सानिक का उप्योग करके उसे तिर्भुज का अक्षित्रफल ग्याद कीजे जिसके शीर्ष बिंदू माइनस तीन पांच, तीन माइनस छे और साथ दो हैं हल शीर्ष बिंदू माइनस तीन पांच, तीन माइनस छे और साथ दो वाले तिर्भुज का अक्षित्रफल निम्नसानिक त्वारा दिया जाता है आता इसकी गणना करके हल करने पर हमें 46 प्राप्तो होता है वांच, निये तिर्भुज का अक्षित्रफल 46 वर्गिक आई है उपसार्णिक और सहखंड सार्णिक का उपसार्णिक वो सार्णिक है जो उसी पंक्ती और उसी स्तंब में सभी अव्यवों को हटाने के बाद बच जाता है उधारनार्थ निम्नलिकित सार्णिक में ए एक का उपसार्णिक ये है सहखंड एक अवियव के सैखंड संगत उपसानिक हैं, जिनका माइनस एक की खाद M प्लस N से गुणा किया जाता है, जहां M और N पंक्तियों और इस्तम्भों की संख्या हैं, जिनमें अवियव नहित होते हैं. उप्रोक्त सानिक में अवियवों A1, A2, A3, B1, B2, B3 इत्यादी जिनहें A1, A2, A3, B1, B2, B3 इत्यादी के रूप में प्रदर्शित किया जाता है. के सहिखंड के एकांतर रूप से संगत उप्सानिक हैं, जिनका फ्लास एक तथा माइनस एक से गुणा किया जाता है. उधारण निवन में अवियव के सभी उप्सानिक और सहिखंड ग्याद कीजिए. हल माना की A11 बराबर 4 A12 बराबर 3 A13 बराबर 1 A21 बराबर 1 A22 बराबर 3 A23 बराबर 2 A31 बराबर 2 A32 बराबर 1 A33 बराबर 5 कैपिटल M11 बराबर A11 का उप्सानिक बराबर है, निमने के जो बराबर है 15 खटा 2, जो की बराबर है 13 के कैपिटल M12 बराबर A12 का उप्सानिक बराबर है, निमने के जो बराबर है 5 खटा 4, जो की बराबर है 1 के कैपिटल M13 बराबर A13 का उप्सानिक बराबर है, निमने के जो बराबर है 1 खटा 6, जो की बराबर है माइनस 5 के कैपिटल M21 बराबर A21 का उप्सानिक बराबर है, निमने के जो बराबर है 15 खटा 1 के, जो की बराबर है 14 के कैपिटल M22 बराबर A22 का उप्सानिक बराबर है, निमने के जो बराबर है 20 खटा 2, जो की बराबर है 18 के कैपिटल M23 बराबर A23 का उप्सानिक बराबर है, निमने के जो बराबर है 4 खटा 6, जो की बराबर है घटा 2 के Capital M 31 बराबर A 31 का उपसांडिक बराबर है निम्निके जो बराबर है 6 घटा 3 जो की बराबर है 3 के Capital M 32 बराबर A 32 का उपसांडिक बराबर है निम्निके जो बराबर है 8 घटा 1 जो की बराबर है 7 के कैपिटल M33 बराबर A33 का उपसांड एक बराबर है निम्न के, जो बराबर है 12 घटा 3, जो की बराबर है 9 के, सैखंड निम्न लिकित है आवियो का सैखंडच और व्यूत क्रम माना की कैपिटल A बराबर AIJ एक वर्ग आवियो है कैपिटल A के सैखंडच को आवियो कैपिटल AIJ के परिवर्थ के रूप में परिभाशित किया जाता है जहां सारणिक कैपिटल A में कैपिटल AIJ अवियव AIJ का सैखंड है इसे कैपिटल A के सैखंडच के रूप में निरूपित किया जाता है इस प्रकार कैपिटल A का सैखंडच बराबर कैपिटल AIJ के सैखंड़ों के आवियो का परिवर्थ है आव्यूत करम्डिये आव्यू माना की कैपिटल ए एक वर्ग आव्यू है आव्यू, ए आव्यूत करम्डियें आव्यू कहलाता है यदि एका सारनिक बराबर शून है यदि एका सारनिक शून के बराबर नहीं है तब आव्यों को व्यूत करम्णियें कहा जाता है उधारण एका सैखंड़ज क्यात कीजिए जहां ए पराबर पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती एक दो दुईतिय पंक्ती तीन चार है हल दिया गया आव्यों निम्न है आव्यों एके सैखंड है एक्यारा बराबर चार एबारा बराबर माइनस तीन एएक्कीस बराबर माइनस दो एपाईस बराबर एक अतैव एके सैखंड़ज बराबर पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती चार माइनस दू, दूइतिय पंक्ती, माइनस तीन, एक है. एक आवियो का सैखंड़ज और व्यूत्क्रम प्रमाए एक यदि कैपिटल ए कोई वर्ग आवियो है, तब कैपिटल ए कोणा कैपिटल ए का सैखंड़ज बराबर कैपिटल ए का सैखंड़ज गोणा कैपिटल ए बराबर कैपिटल ए साणि कोणा आई, जहां आई तस्समग आवियो है. प्रमाए दो यदि A और B समान कोटी के विदक्रम्रिये आवियो हैं तब A B तथा B A भी समान कोटी के विदक्रम्रिये आवियो होंगे प्रभैं 3 आवियों के गुणन का सारणिक उनके सम्बंदित सारणिकों के गुणन के वराबर होता है अर्थात कैपिटल A B का सारणिक वराबर कैपिटल A का सारणिक गुणा B का सारणिक जहां कैपिटल A और कैपिटल B समान कोटी के दो वर्ग आवियो हैं प्रमाई 4 एक वर्ग आवियू ए के व्यूत्ग्रम का अस्तित्म है, यदी और केवल यदी ए एक व्यूत्ग्रम लिए आवियू हो, एका व्यूत्ग्रम पराबर एक बड़ा एका सार्णिक गुणा एका सैखंड़ज. उधारण ए बराबर पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती, दो पांच, दुईत्य पंक्ती, मैनस तीन, एक का व्यूत्ग्रम ग्याद कीजिए. हल दिया गया आवियू निवने है. capital A का सानिक बराबर 2, minus 5 गुणा minus 3 बराबर 17 जोकी 0 के बराबर नहीं है आता capital A का व्यूत्गरम अस्तित्व में है आवे होके सहखंड हैं, कैपिटल एक आव्यूत करम बराबर एक पटा सत्रा गुणा आव्यू पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती एक माइनस पांच दूतिय पंक्ती तीन दो है। साणिकों और आव्यूं के अनुप्रयोग संगत निकाए निकाए संगत कहलाता है, यदीस के हलों का अस्तित्व होता है। असंगत निकाए निकाए असंगत कहलाता है यदि इसके किसी बी हलों का अस्तित्व नहीं होता है संगत् Timizi का माथटेंड एक तिये क्ए निकाए के लिए capital AX बराबर capital B capital AX बराबर रहकिक समीकरण का capital A वेत्करम गुणा capital B जहां capital A एक वर्ग आवियो है संग गत्ता और अशंग गत्ता के लिए हमारे पास निम्निलिखित माप्देंट हैं एक यदि साणिक ए शुनि के बराबर नहीं है तब निकाह संगत है तथा इसका हल आधरितिय है 2. यदि सांडिक A बराबर 0 है एवं A गुणा B का से खंडच बराबर 0 है तब निकाह संगत है तथा इसके अनंत हल है 3. यदि सांडिक A बराबर 0 है एवं A गुणा B का से खंडच शुने के बराबर नहीं है तब निकाह संगत है तथा इसका कोई हल नहीं है उधारण निगाह समीकरों को हल करने के लिए आव्यू विधी का उप्योग कीजिए x प्लस 2y बराबर 4 2x प्लस 5y बराबर 9 हल दिया है x प्लस 2y बराबर 4 2x प्लस 5y बराबर 9 निगाह समीकरों को कैपिडल A x बराबर कैपिडल B के रूप में लिखा जा सकता है जहां कैपिडल A बराबर पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती 1, 2, 2 दिया पंक्ती 2, 5 कैपिडल x बराबर पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती x, 2 दिया पंक्ती y पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति 4, दूतिय पंक्ति 9, कैपिटल ए का साणिक पराबर 5, मैनस 4 बराबर 1, शूने के पराबर नहीं है, इस प्रकार कैपिटल ए वियुत क्रम्रिये है, एवं इसलिए इसका प्रतिलूम अस्तित्व में है, पंक्ति अनुसार आव्यों, कैपिटल ए का सैखंडच है, प्रथम पंक्ति 5, मैनस 2, दूतिय पंक्ति मैनस 2, एक हमें ग्याद है कि AX बराबर है BK X बराबर है कैपिटल A का व्यूत करम गुणा BK X कमान रखने पर A का व्यूत करम तथा B आवियू x पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति x द्य पंक्ति y बराबर आवियू इस प्रकार x बराबर 2, y बराबर 1 है. क्या आप जानते हैं, जापानी गणी तक गे टका काजू सेकी कोवा ने सांडिक और उसके प्रसार को विक्सित किया. लापलास ने सांडिकों के प्रसार करने की व्यापक विथी दी. सारांश आईए, हमने जू कुछ सीखा है, उजे संख्षेब में दोराएं. यदि हम एक संख्या या फ्रसार का प्रतीक वर्ग आवियू के साथ संबंध कराते हैं, तब उस अवियव को आवियू का सांडिक कहते हैं. सांडिक के गुण धर्म निमने लिखित हैं. सांडिक का मान आप परिवर्थित रहता है, यदि इसकी पंक्तियां और इस्तंभ परस पर परिवर्थित हों. यदि हम सांडिक के कोई दो पंक्तियों अत्वा इस्तंभों को परस पर बदल दें, तो सांडिक का चिन बदल जाता है. यदि सार्णिक की कोई दो पंक्तियां अत्वा इस्तंभ समान हैं तो सार्णिक कमान शूने होता है जड़ी हम एक सार्णिक की किसी एक पंक्ति अत्वा इस्तंभ के सभी अव्यवों को एक अचर के से गुणा करतें तो सार्णिक कमान के गुणा हो जाता है यदि एक सार्णिक की एक पंक्ती अत्वा इस्तंब के कुछ या सभी अव्यव दू या अधिक अव्यवों के योगफल के रूप में व्यक्त किया जा सकते हूं, तो उस सार्णिक को दू या अधिक सार्णिकों के योगफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है. यदि एक सार्णिक की किसी पंक्ती या स्तंभ के प्रतेग अव्यव में दूसरी पंक्ती या स्तंभ के संगत अव्यवें के समान गुर्जुन को जोड़ दिया जाता है, तो सार्णिक का मान आपरिवर्तित रहता है। सार्णिक के रूप में तिरिभुजगा क्षित्रभल इस प्रकार है सार्णिक का उपसार्णिक वो सार्णिक है जो उसी पंक्ती और उसी इस्तंब में सभी अव्यवों को हटाने के पश्चाद बच जाता है एक अव्यव का सहखंड एक संगद उपसार्णिक और माइनस एक की खात M प्लस N का गुनन होता है जहां M और N पंक्ती और इस्तंब हैं जिसमें अव्यव नहित है सहखंड जग कैपिटल A को आव्यू कैपिटल A आईजे के परिवर्थ के रूप में परिभाशित किया जाता है जहां कैपिटल A आईजे साणिक कैपिटल A में आव्यव A आईजे का सहखंड है एक वर्ग आव्यू कैपिटल A वियुत करमणियें होता है यदि और किवल यदि capital A वियुत कर्मडियें आवियो हो capital A वियुत करम बराबर एक बटे capital A का सांडिक गुणा capital A का सहखञटच सांडिक capital A के बराबर नहीं है तब निकाए संगत है एवं इसका एक अदोईतिय हल है यदि सांडिक कैबिटल ए बराबर शुन है और सेखंड़ज कैबिटल ए कैबिटल बी बराबर शुन है तब निकाए संगत है एवं इसके कई अनंत हल हैं यदि साड़े कैपिटल ए परावर 0 है और सेखंड़ज कैपिटल ए कैपिटल बी 0 के परावर नहीं है तब निकाए असंगत है एवं इसका कोई हल नहीं है उल जड़ा आथ झापव में झाल झाल दो में सक्ब्यों कैपिए आपिपल ए था हुआ आउर यिया और सेखंज़ भीला नहीं है जंसे इसक हुआजश Community टताई क enquता भीली